चैनल engineer mind. तो आज की इस वीडियो में हम लोग JSSC JE की कट ऑफ एनालिसिस के बारे में डिस्कस करेंगे और ये cut off analysis exact cut off analysis हो रहने वाली है, क्योंकि लास्ट टाइम मैंने जितना भी कट ऑफ एनालिसिस किया है, जैसे jpsc ae की, bpsc ae की, वो सारे कट ऑफ एग्जैक्ट हुआ है हमारा। तो डिटेल्स में हम लोग डिस्कस करेंगे, इसके बाद कितना कट ऑफ रहने वाला है कैटेगरी वाइज और कितने में सिलेक्शन हो जाएगा, और फिर नेक्स्ट जो वीडियो आने वाला है इसके बाद उसमें हम लोग बात करेंगे कि डिपार्टमेंट कौन सा मिलेगा तो बेस्ट है, कौन सा डिपार्टमेंट सबसे अच्छा रहता है और रिजल्ट कब तक आएगा, इसके बारे में भी हम लोग डिटेल्स में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। हालांकि हमने लास्ट वीडियो में भी बतलाया था, बट एक पर्टिकुलर वे में हम लोगों ने डिस्कस नहीं किया था, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कब तक रिजल्ट आएगा। तो इस वीडियो में हम लोग मेनली फोकस कर रहे हैं सिविल का कट ऑफ एनालिसिस के बारे में। तो ये सिविल का कट ऑफ एनालिसिस है, फिर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल का अगर आपको कट ऑफ एनालिसिस चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं कि अगर आप जानना चाहते हैं इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल की कट ऑफ एनालिसिस तो आप कमेंट में कमेंट करके बता सकते हैं हमको कि हाँ एक वीडियो आप अपलोड कर सकते हैं। तो अगर आप इलेक्ट्रिकल से हैं, मैकेनिकल से हैं तो ज़रूर कमेंट करना, और सिविल से हैं तो आप के लिए ये कट ऑफ एनालिसिस है। और ये कट ऑफ एनालिसिस जो हम लोग कर रहे हैं ये बहुत एकदम एनालिसिस करने के बाद कर रहे हैं और फाइनल आंसर की जो आया है उसके बाद कर रहे हैं, क्योंकि फाइनल आंसर की में बहुत सारे किसी का बहुत मार्क्स बढ़ गया है, जैसे किसी का सोलह, किसी का बारह, किसी का आठ, इस टाइप से मार्क इंक्रीज हुआ है। तो इसके बाद ही हम लोग फाइनल आंसर की जब देखें तो लगा कि नहीं, अब जो कट ऑफ एनालिसिस करेंगे वो एग्जैक्ट कट ऑफ होगा। तो ये कट ऑफ एग्जैक्ट होने वाली है। तो डिटेल्स हम लोग डिस्कस करेंगे। डिस्कस करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल engineer mind को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दो और शेयर कर दो, ताकि इंजीनियरिंग जॉब से रिलेटेड और इंजीनियरिंग मटेरियल से जितनी भी अपडेट्स हो, जैसे syllabus की बात हो और फिर प्रिपरेशन करने की बात हो, जैसे diploma, polytechnic, BTech, engineering service और jpsc ae, bpsc ae का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो सारे आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा, तो आप आसानी से देख सकते हो। तो अब हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Jssc je की सिविल की कट ऑफ एनालिसिस के बारे में। तो चलिए डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो आपको बता दें कि Jssc je में जो सीट है वो ग्यारह सौ के अप्रोक्स में है और civil, electrical, mechanical सबके लिए अलग अलग सीट, लेकिन सबसे ज़्यादा सीट सिविल के लिए है। और इसका जो कट ऑफ रहने वाला है जनरल के लिए वो बहुत ज़्यादा नहीं रहने वाला। अगर आपका इतना मार्क्स आ रहा है तो आप इसमें सेलेक्टेड हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं जनरल की कट ऑफ के बारे में, क्योंकि इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट है। हो सकता है कि आपको वो डिपार्टमेंट जैसे सबसे पहले फर्स्ट चॉइस जो होता है आरसीडी होता है, फिर अर्बन डेवलपमेंट, इसी टाइप से बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं। तो हो सकता है कि आपको अच्छा डिपार्टमेंट ना मिले और कोई भी डिपार्टमेंट मिल जाए, बट इतना कट ऑफ ही जा सकता है, इससे ज़्यादा नहीं जा सकता जो सिविल में है। और जनरल कैटेगरी ओबीसी में B C one, B C two, S C, S T, सबसे मोस्ट तो उन लोगों का हो गया है जो लोग एस सी कैटेगरी में है और एस टी कैटेगरी में, क्योंकि उन लोगों का cutoff बहुत कम जाने वाला है। तो चलिए डिटेल्स में सबसे पहले हम लोग डिस्कस करते हैं cutoff एनालिसिस के बारे में, फिर रिजल्ट के बारे में भी हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे और एक पर्टिकुलर वीडियो में भी हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे रिजल्ट के बारे में। तो आपको बता दें कि जनरल कैटेगरी का जो cutoff रहने वाला है वो 340 से 355 के बीच में रहने वाला है। क्यों रहने वाला है? क्योंकि जो अभी फाइनल आंसर की आया है उसके बाद मैंने एनालिसिस किया तो पता चला कि इतना ही cutoff रहने वाला है। पहले इससे कम ही था, 320 था, बट अभी हर किसी का मार्क्स बढ़ रहा है और नॉर्मलाइजेशन होगा तो नॉर्मलाइजेशन में भी बहुत किसी का मार्क्स इंक्रीज होगा। तो 340 से 355 के बीच में ये cutoff रहने वाला है जनरल कैटेगरी का। इसके बाद बात करते हैं हम लोग बी सी वन की। तो बी सी वन में 290 से 300 रहने वाला। और सीट की बात करें तो सबसे ज़्यादा सीट भी जनरल कैटेगरी में ही है, इसीलिए इसमें थोड़ा cutoff ज़्यादा रहेगा, क्योंकि जो बी सी वन कैटेगरी से ज़्यादा मार्क्स लाते हैं बी सी वन कैटेगरी में, जैसे जनरल के बराबर मार्क्स लाते हैं तो उसको जनरल कैटेगरी में क्वालिफाई कर दिया जाता है। तो इसीलिए जनरल का cutoff थोड़ा ज़्यादा हो जाता है और सारे ब्रांच, सारे कैटेगरी के जो कैंडिडेट्स होते हैं वो जनरल कैटेगरी में फ़ाइट कर सकते हैं अगर वो उतना मार्क्स लाने के लिए एलिजिबल है तो। तो जनरल कैटेगरी में 340 से 355 तक रह सकता है। और ओबीसी कैटेगरी में बात करें बी सी वन की तो बी सी वन में 290 से 300 तक रह सकता है। ये cutoff एनालिसिस मैंने बहुत दिनों से कर रहा था, लेकिन सोचा कि जब तक फाइनल आंसर की नहीं आएगा तब तक मैं cutoff एनालिसिस अपने चैनल पे अपलोड नहीं करूंगा, क्योंकि बहुत सारे चैनल वालों ने अपलोड किया है बट उन लोग का cutoff एनालिसिस वो जैसे तैसे अपने मन से बना करके डाल दिए हैं। लेकिन ये cutoff एनालिसिस बिल्कुल एग्जैक्ट है और इससे ज़्यादा cutoff नहीं रह सकते, क्योंकि हमने बहुत सारे एग्जाम्स की cutoff एनालिसिस किया है। तो आप देख सकते हैं, जैसे bpsc AE की हुई, फिर jpsc AE का, और भी बहुत सारे एग्ज़ाम्स का मैंने किया है, जैसे पॉलिटेक्निक लेक्चर ये सब का किया था। तो सबका एग्ज़ाम का जो आंसर की आता है उसके बाद ही हम करते हैं फाइनल एनालिसिस cutoff की। तो जनरल कैटेगरी में 340, बी सी वन में 290 से 300 रह सकता है। तो इतना के बीच में अगर मार्क्स आ रहा है तो आपका सेफ स्कोर है। जनरल में 340 से 355, बी सी वन में 290 से 300 के बीच में। इसके बाद बी सी टू कैटेगरी की बात करें तो बी सी टू कैटेगरी में 270 से 285 के बीच में अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो आपका सेफ स्कोर है। हालांकि jpsc AE के बात करें तो इसमें बी सी वन और बी सी टू का जो कट ऑफ एनालिसिस है उसमें बहुत डिफरेंस देखने को मिला था। हालांकि इसमें भी देखने को मिलेगा बट थोड़ा कम डिफरेंस रहेगा, हो सकता है दस से पाँच मार्क्स का रहेगा, क्योंकि बी सी टू में थोड़ा कम कट ऑफ जाता है और बी सी वन में थोड़ा ज़्यादा कट ऑफ जाता है। और बी सी टू में इसलिए कट ऑफ जाते हैं क्योंकि उसमें बहुत कम कैंडिडेट्स होते हैं और बी सी वन में कैंडिडेट्स ज़्यादा होते हैं। तो दो सौ नब्बे से तीन सौ के बीच में अगर बी सी वन का जा रहा है कट ऑफ, तो बी सी टू की बात करें तो दो सौ सत्तर से दो सौ पचासी के बीच में रहने वाला है। इसके बाद एस सी की बात करें तो एस सी कैटेगरी में दो सौ पचपन से दो सौ पैंसठ के बीच में कट ऑफ रहने वाला है। क्यों? क्योंकि इसमें भी कैंडिडेट्स जो रहते हैं वो कम ही रहते हैं और सीट भी बहुत ज़्यादा रहता है एससी। और इसके बाद बात करते हैं हम लोग एसटी कैटेगरी। तो एसटी कैटेगरी की तो पूरा मौज हो गई, क्योंकि जो डाटा मिला है एक, तो उसमें से पता चला है कि क्वालिफाइंग मार्क्स ही जा सकता है, जैसे jpsc ae में गया था, क्योंकि कैंडिडेट्स ही उतना नहीं है और सीट बहुत ज़्यादा है। तो क्वालिफाइंग मार्क्स से अगर पाँच से दस मार्क्स ज़्यादा आ रहा है, फाइव टू टेन मार्क्स इसमें ऐड कर दिए तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा अगर आप एससी कैटेगरी में है तो। तो ये था हमारा Jssc je का कट ऑफ एनालिसिस। तो उम्मीद है आपको ये कट ऑफ एनालिसिस अच्छा लगा। अगर आपको कुछ क्वेरी है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि रिजल्ट कब तक आएगा। तो यहाँ पर आपको बता दें रिजल्ट पंद्रह तारीख के बाद ही आएगा। और कौन सा डिपार्टमेंट बेस्ट होती है अगर सिलेक्शन हो जाती है तो, क्योंकि अभी तो आपने प्रेफरेंस डाला है, इसके बाद फिर एक बार आपको हो सकता है कि जैसे bpsc ae में प्रेफरेंस डालने को बोला गया था, तो अगर ऐसा होता है तो फिर से आपको हम बतलाएंगे कि कौन सा डिपार्टमेंट आपको डालना है सबसे पहले। तो उम्मीद है आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा। तो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल पर नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर कर देना। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग न्यू अपडेट के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए बाय।